इस वक्त मैंने एक नया टॉपिक स्टार्ट किया है आपके लिए that is the human skeletal system मानव का कंकाल तंत्र मानव के कंकाल तंत्र में skeletal system में last video में मैंने आपको इस diagram को detail में explain किया आपको बताया कि हमारी body में total bones कितनी है उनका division कैसे किया गया है कितने parts में बाटा गया है और कौन से division में कितनी कितनी bones आती है तो पूरा calculation किया उसके लाब मैंने आपको किसी नहीं देखा है तो उसका link मैं आपको description में दे दूँगा वीडियो आप जरूर से देख लें इस chapter का lecture number two आपके सामने आज में लेकर आया हूँ जिसमें मैं बात करूंगा the skull skull याने कि हमारे जो head बना रहा है part हमारे skeleton का आप देख पा रहे हो यह जो हिससा है उसको हमने क्या बताया था last time पर आपको skull बताया था तो आज इस video में हम बात करेंगे detail में skull की और especially skull में जो bones पाई जाती है उनके नामों की आपको बता दूँ कि जो आपका exam होता है चाहें वो आपके academic exams हो या competitive exams हो उनमें अकसर इनके नाम पूछे जाते हैं तो नाम बहुत महात्यकूर्ण है जिनने याद कराने के लिए ही मैंने आपको ये video बनाया है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को एक पार्ट होता है सामने के तरफ जिससे हम face कहते हैं तो एक तरफ मैंने दिखाया है face और दूसरा पार्ट होता है इसका cranium याने के ये हिस्सा जो हमारे brain को protect करता है इसे हम लोग brain box भी कह सकते हैं इसके अंदर की जो cavity होती है that is a cranial cavity कपाल गुहा और उसी cranial cavity के अंदर हमा हमारा brain सुरक्षित रहता है तो हमारे स्कल के दो पार्ट हो गया हमारे स्कल में total bones होती है 29 28 तो पूरे स्कल में हो गई और एक hoid bone होती है हमारी tongue के नीचे तो वो bone भी include की जाती है total हमारा हो गया 29 bones का जो कि मैंने आपको last time पर बताया था last class में कि कितनी कितनी bones कहां कहां पर होती है आज हम चुकि detail में किवल स्कल की बात कर रहे हैं तो स्कल पर आते हैं स्कल में जो face वाला part होता है that consist of 14 bones यहाँ पर 14 bones होती है और यहाँ पर जो आप ये वाला part देख रहे हो cranium वाला इसमें 8 bones होती है तो आपने देखा कि 14 bones हमें आज face की जाननी है और 8 bones हमें जाननी हैं आज कहाँ पर हम बात करने वाले हैं हमारे cranium में तो स्कल की जो खास bones हैं उनके बारे में जिक्र होने जा रहा है पहले हम बात करेंगे face की तो आप देख सकते हो face का जो ये वाला हिस्सा है वहाँ पर मैंने इसे draw किया है तो यह जो उपर का gray color का part देख रहे हैं ये cranium का है तो उसको यहाँ पर highlight नहीं किया गया है यहाँ पर केवल वो bones highlight की गई हैं जो facial bones है 14 bones हम उनके बारे में बात करने जा रहे हैं तो one by one हम इनके बारे में आपको बताते हैं ध्यान से सुनिएगा सबसे पहले आप देखें यहाँ पर nasal bones nasal bones का मतलब हमारे naak की जो अस्थिया बना रही है nasal bones कहलाएंगी और यह nasal bones दो होती हैं यहाँ पर एक इधर से और एक इधर से तो यह दो bones हैं these are the nasal bones okay nasal bone के बाद जो अगली bone आप देख रहे हैं वो हमारी eye orbit अब यह eye orbit क्या चीज़ होती है अब देख पार हो यहाँ पर यह जो दो बने हुए हैं अंदर की तरफ hollow यह pits यानि जो गर्द होती हैं गड़े होते हैं इनको हम लोग बोलते हैं eye orbits नेत्र कोटर और इनी के अंदर हमारी eyeball situated होती है तो यह eye orbits है eye orbits के ठीक पास में यहाँ पर दो bones पाई जा रही हैं छोटी छोटी से आप यह देखे sky blue color से मैं इनको बनाया है these are the lacrimal bones lacrimal bones यहाँ प अब हम लोग आ जाते हैं अगली bone पर that is inferior nasal conca. Inferior nasal conca की संख्या भी दो है यहाँ पर आप देख पार हैं यहाँ पर जो corners पर दो bones होती हैं इनको हम बोलते हैं inferior nasal conca और यह भी दो होती हैं इसके बाद जो हमारी अगली bone है वो है maxilla. Maxilla हमारा upper jaw बनाती है एक यह है और एक यह total 2 maxilla हैं दोनों bones आपस मिल जाती हैं center में आप देख पार हैं यह बीच में center में dividing line बनी है और यह दोनों bones जो आप देख रहे हैं जो मैंने orange color से draw की हैं इनको हम कहेंगे maxilla और यह जो maxilla होती है इनके संख्या भी कितनी होती है दो तो यह हो गई हमारी maxilla इसके बाद आता है ह हमारा mandible जो sky blue color से आप देख रहे हूं single bone that is the mandible आपको बता दूं कि जो हमारा skull है पूरे skull में केवल mandible ही एक ऐसी bone होती है जो movable होती है मतलब चल सकती है बाके सारी bones जो होती है वो immobable होती है वो नहीं चल सकती है fix रहती है तो mandible लगातार नीचे से चलता रहता है जिसकी जो हमारा जबडा काम करता है जो हमारा काम करता है तो mandible एक अकेली single bone होती है जो हमारा lower jaw बनाती है अब जो हमारे teeth होते हैं lower teeth वो कहां है वो mandible में ही धसे हुए है और जो हमारा upper वाले teeth है वो कहां लगे हुए है वो maxilla में लगे हुए है तो आप देख सकते हो कि टीथ भी बोन्स आप देख रहे हो, these are the cheek bones, इनको हम cheek bones कहते हैं क्योंकि ये हमारे cheeks का जो भार वाला हिस्ता है, वो बनाता है, गालों को बनाता है, तो it is the cheek bones और इनको नाम दिया गया है, zygomatic bones और इनकी संख्या भी कितनी होती है, दो होती है, इसके बाद आप देखो, यहाँ पर दो yellow color की छोटी छोटी जी bones आपको देख रहे हैं, these are the palatine bones और palatine bones की संख्या भी कितनी है, दो है, तो ये हो गई हमारी palatine bones, अब finally एक bone हमारी है, जो यहाँ नीचे की तरफ पाई जाती है, that is called warmer, यह single होती है और center में पाई जाती है, तो ये हो गई warmer bone और इसकी संख्या भी कित टोटल लिखना था, तो ये मैंने आपर लिख दिया टोटल, और टोटल इसका है 14, ओके, तो 14 टोटल हो गया, अब आईए देखते हैं, 14 टोटल कैसे हुआ है, तो start करेंगे nasal से, nasal की संख्या दो, ये वाली हो गई, दोनो, lacrimal की संख्या दो, ये दोनो आप देख पा रहे ह होगे, sky blue color की lacrimal, ये भी दो हो गई, inferior nasal conca, ये भी दो है, तो आपको देख पा रहा है, यहाँ पर ये दो बनी होई है, दी जार्दा, inferior nasal conca, और ये भी दो है, इसके बाद maxilla, यानि upper jaw, ये भी कितनी याँ पर दिख रहे हैं, आपको दो दिख रहे हैं, इसके बाद हम आते हमाई cheek bones बनाती है, ये भी दो है, तो total हो गया दो, और finally हमारे पास जो अगली bone है, वो है pomer, और pomer क्या है, एक है, तो वो एक pomer bone हो गई, total calculation हमारा कितना हो गया, 14 हो गया, तो इस तरीके से आपने जान लिया, कि हमारे face में कौन कौन सी bone है, total 14 bones है, कौन कौन सी single है, कौन एक total हो गया हमारा 40, इसके बाद हम बात करेंगे cranium की, तो cranium में total bones की संख्या कितनी होती है, 8, और यहां से लेकर और पीछे तक का part हमारा cranium बना रहा है, जो brain को protect कर रहा है, तो यहां पर देखे, मैंने grey color से जो बनाया है, उससे highlight नहीं किया है, जैसे कि यह वहां पर नही हिस्सा, front में पाई जारे, इसलिए नाम दे देगा इसको frontal bone, और इसकी संख्या एक होती है, क्योंकि यह पूरे front में अकेली पाई जाती है, तो it is the frontal bone, यहां पर भी आप देख सकते हैं, यह center में दिख रही है, तो that is the frontal bone, इसके बाद जो यह वाली bone आपको दिख रही है, that is the parietal bone, और यह दो होती है, एक इधर है और similarly एक इधर है, यानि एक बीच में center line जाएगी, एक इस तरफ और एक इस तरफ, दोनों तरफ जो bones पाई जाएगी, इस आरदा parietal bones और इनकी संख्या कितनी होगी, दो होगी, इसके बाद आते हैं तीसरी bone पर, यह है temporal bone, जो मैंने occipital bone, तो यह कितनी होती है, एक होती है, तो यह खास-खास bone पहले आपके एक बारयात कर लो, frontal एक है, parietal दो है, temporal यह भी दो है, और occipital यह एक है, इसके बाद दो bones और बच रही है, एक bone होती है यहां अंदर की तरफ जिसका नाम होता है, sphenoid bone, और आपको बदा दूँ कि इसी sphenoid bone में एक गर्थ होती है, जिसमें हम लोग की pituitry land पाई जाती है, तो यह sphenoid bone हो गई है हमारी, इसके बाद एक bone आपको यहां पर यह छोटी से दिख रही है, that is the ethmoid bone, यह भी single होती है, तो यह cranial bones है और इनकी total संक्या कितनी होती है, 8, तो यह 8 cranial bones हमारे पास हो दूसरी parietal कितनी होती है, दो होती है, कहां होगे, एक इधर और एक इसके पीछे, तीसरी temporal bone दो है, एक इधर, orange कलर से मैंने बनाई, यह को दूसरी तरफ होगी, इसके बाद occipital bone एक है, back side में यह होती है, उसके बाद sphenoid bone यह भी एक होती है, और फिर है ethmoid bone यह भी एक हो वाले part में थी total 8 bones, अगर हम total बात करें, इस skull bones की, तो total मैंने आपको कितना बता है, 29, अब यहाँ पर जो calculation आपने देखा, उसमें आप देख पा रहे होगे, 14 यहाँ पर है, और 8 यहाँ पर है, यानि 22 bones तो यह हो गई, अब जो बची हुई 7 bones हैं, उनका क्या, मैं उनको last व राट है, तो 3 bones यहाँ और 3 bones यहाँ, आपको पता है कि ear में हमारे incus, malus, stepes, यह 3 bones पाई जाती है, जिसमें से सबसे छोटी bone जो होती है, body में, वो stepes होती है, तो आपकी question भी याद कर ले, stepes is the smallest bone of our body, हमारी body की सबसे छोटी bone stepes है, that is situated in the middle ear, जो हमारे मध्धिकर्ण में प पर होती है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, tongue के नीचे, उसको हम लोग बोलते है, white bone, तो white को मिला कर, यहाँ पर total calculation कितना हो गया, 29 bones का हो गया, उनके बारे में मैं अलग से बात करूँगा, तो इस वीडियो में आपने क्या सीखा है, इस वीडियो में आपने हमारे skull में कौन-कौन सी special bones हैं, उनके बारे में खास-خास जो नाम थे, वो याद किये, exam में नाम ही पूछे जाते हैं, इनके details नहीं आती, तो आपके लिए इनके नामों से ही बहुत जादा मतलब है, मैंने दोनों details में diagram बना कि आपको हर एक बात बता दी है, और उम्मीद कर रहा यहां पर फिलाल इतना ही, thanks for watching, have a good day.